Hello friends, very welcome to you all. आज मैं आपको बताने वाला हूँ प्रोविडेंट फंड की टैक्सेबल कैलकुलेशन। देखो, प्रोविडेंट फंड जो होता है वो एम्प्लॉयर के द्वारा एम्प्लॉय को मिलता है। मतलब यहाँ पे एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप है, इसीलिए इसको हम सैलरी हेड के अंदर देखने वाले हैं। अब कैसे प्रोविडेंट फंड के ऊपर टैक्सेबल कैलकुलेशन होती है, यही हम पढ़ेंगे इस वीडियो में। पहले हम जान लें कि आखिर क्यों पढ़ना है हमको प्रोविडेंट फंड। देखो, प्रोविडेंट फंड जो होता है वो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को देता है। अब देखो जी, क्या है ये एडिशनल अमाउंट है जो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को दे रहा है, तो ये कहीं से भी ख़राब चीज़ नहीं है। तो अगर गवर्नमेंट इसके ऊपर टैक्सेबल लगाती, टैक्स कैलकुलेट करती, तो इससे क्या एम्प्लॉयर डिमोटिवेट हो रहा है, वो फिर ऐसे स्टेप लेने से घबराएगा। तो एम्प्लॉयर जब एम्प्लॉय के लिए गुड स्टेप उठाता है तो जो गवर्नमेंट है वो अपने तरफ से भी कुछ कोशिश करती है टैक्स को कम करने की, इसीलिए वो एग्जेम्पशन प्रोवाइड करती है। अब वो एग्जेम्पशन किस हिसाब से मिलने वाले हैं, टैक्स कैसे कटने वाली है, प्रोविडेंट फंड कितने टाइप्स के होते हैं, ये सब कुछ हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। उससे पहले आपको एक छोटी सी कहानी सुननी होगी कि आखिर प्रोविडेंट फंड वर्क कैसे करता है। जब हम उसके फंक्शन को समझ जाएंगे तो हम बहुत ही ईजी तरीके से निकाल पाएंगे इसकी टैक्सेबल कैलकुलेशन और इसकी एग्जेम्प्टेड अमाउंट। तो आइए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं कि क्या है इसकी कहानी। देखो, दो लोग होंगे क्योंकि तभी इसको हम पढ़ रहे हैं सैलरी हेड के अंदर। तो पहला है एम्प्लॉयर और दूसरा आदमी है एम्प्लॉय। अब जो पीएफ है ये आप चाहे तो रिटायरमेंट से पहले भी ले सकते हैं कुछ कंडीशंस में, नहीं तो आपको ये बेसिकली रिटायरमेंट के बाद ही मिलती है। तो एम्प्लॉयर क्या करता है, कुछ अमाउंट एम्प्लॉय के नाम का एक डिपॉजिट करता है पीएफ में। और ये पीएफ किसके नाम का है, ये पीएफ होगा एम्प्लॉय के नाम का। जो भी एम्प्लॉय होंगे उनके नाम के पीएफ में एम्प्लॉयर कुछ अमाउंट डिपॉजिट करता है पीएफ के लिए, प्रोविडेंट फंड के लिए। फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं कि एम्प्लॉयर जो है वो 100 रुपीज़ डिपॉजिट कर रहा है प्रोविडेंट फंड के अंदर। यहीं पे कहानी है, एम्प्लॉयर अपने मन से कोई भी अमाउंट डिपॉजिट नहीं कर देता, एम्प्लॉयर उतना ही अमाउंट डिपॉजिट करेगा जितना एम्प्लॉय पीएफ के अंदर डिपॉजिट करता है। मतलब ये डिपेंड करता है एम्प्लॉय के ऊपर कि एम्प्लॉय अपने सैलरी में से कितना पीएफ डिडक्ट करने को तैयार है। जितना अमाउंट एम्प्लॉय अपने सैलरी में से डिडक्ट करता है पीएफ के नाम का, उतना ही अमाउंट एम्प्लॉयर को देना पड़ता है एम्प्लॉय के पीएफ में। मतलब अगर मैं बात करूं कि एम्प्लॉय ने अपने सैलरी में से 100 रुपये डिडक्ट किया और अपने पीएफ में ऐड कर दी, तो अगर हम बात करें कि इस समय इसके पीएफ अकाउंट में बैलेंस कितना होगा, तो बैलेंस होगा रुपीज़ 200। कैसे? 100 रुपये तो एम्प्लॉय ने ही डाला है, तो फिर एम्प्लॉयर ने क्या दिया, तो एम्प्लॉयर एडिशनल देगा 100 रुपीज़। तो कहानी इतनी सी है, जितना अमाउंट एम्प्लॉय अपने सैलरी में से डिडक्ट करने को तैयार है उतना ही अमाउंट एम्प्लॉयर आपको एडिशनल देगा आपके पीएफ में। तो हम ये कह सकते हैं कि पीएफ में आपको डबल अमाउंट मिलता है, एक आप डालते हो और उतना ही अमाउंट आपको एम्प्लॉयर भी देगा। दूसरी बात, जो अमाउंट वहाँ डिपॉजिट हुए क्या उस पर इंटरेस्ट नहीं मिलेगा आपको? इंटरेस्ट मिलने वाली है। तो उस इंटरेस्ट का हम कैसे करेंगे कैलकुलेशन? तो ये तीनों चीज़ हमको समझनी है आराम से अब कि एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन और इंटरेस्ट, इसके बारे में हम जानेंगे कि कैसे निकालना है हमको टैक्सेबल अमाउंट। तो आइए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है आकाश कुमार चौहान और आप मेरे साथ देख रहे हो आपका अपना यूट्यूब चैनल Exam Bell. इसी बात पे keep subscribe my channel and hit the bell icon for getting more updates. Let start friends. देखो, सबसे पहले आपको जानना होगा कि कितने टाइप्स के होते हैं प्रोविडेंट फंड। तो एक टेबल तैयार कर लेते हैं हम। प्रोविडेंट फंड होते हैं चार टाइप के। पहला हो जाएगा रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड RPF, दूसरा हो जाएगा unrecognised URPF, unrecognised provident fund, तीसरा आपके पास आएगा स्टैच्यूटरी प्रोविडेंट फंड और फोर्थ आपके पास होगा PPF, public provident fund. ठीक है, मैं अभी ये ड्रॉ कर देता हूँ और फिर आपको स्टेप बाय स्टेप सब समझा देता हूँ। ठीक है, जो सबसे पहला है उसका नाम हम रखते हैं RPF, recognised provident fund, दूसरा URPF, unrecognised provident fund, तीसरा SPF, statutory provident fund, last आपके पास है URPF। अच्छा, ये तो हो गया। तीसरा लास्ट आपके पास है PPF, public provident fund, PPF, public provident fund. ठीक है, अब देखो इसमें हम जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे काम होने वाली है। तो सबसे पहले एम्प्लॉई कंट्रीब्यूशन, जो एम्प्लॉई अपने सैलरी में से डिडक्ट करवा रही है वो अमाउंट जो डिपॉजिट हुआ उस पर कितना अमाउंट टैक्स होने वाला है, इसे हम देखेंगे सबसे पहले। तो अगर आप RPF में हो, ठीक है, अगर आप RPF recognise provident fund में हो तो बोला गया डिडक्शन, टैक्स देने की जरूरत नहीं है, आपको डिडक्शन मिल जाएगा। डिडक्शन अंडर सेक्शन 80C, आपको डिडक्शन मिल जाएगा अंडर सेक्शन 80C के अंदर अगर आप रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में हो तो। फिर वही बात कि अगर आप अनरिकॉग्नाइज्ड हो तो, अब देखो रिकॉग्नाइज्ड थे इसीलिए आपको मिला डिडक्शन, अनरिकॉग्नाइज्ड हो तो आपको डिडक्शन नहीं मिलने वाली। हम यहाँ बोलेंगे not taxable. अब आप बोलोगे सर अनरिकॉग्नाइज होने में फ़ायदा है, बिल्कुल फ़ायदा नहीं है, आप ध्यान से बस कहानी सुनना। हमने कहा not taxable yearly, ठीक है, हमने कहा टैक्स नहीं कटेगा आपके ऊपर, आप मतलब मैंने टैक्स फ्री नहीं बोला है, मैंने कहा आप पे टैक्स नहीं अप्लाई होगा, टैक्स फ्री हो ये नहीं कहा मैंने। अगर RPF में हो तो हमने कहा डिडक्शन मिल जाएगा 80C के अंदर। अगर URPF हो तो हमने कहा कि टैक्स नहीं लगेगा, इस साल तो नहीं लगेगा, लगेगा ये क्लियर याद रखिएगा, तभी मैंने लिखा ईयरली, not taxable yearly. ठीक है, अगर SPF में है तो ये स्टेचुरी है, गवर्नमेंट की प्रोविडेंट फंड है, तो हमने कहा कि यहाँ भी आपको डिडक्शन मिल जाएगा, deduction under section 80C। PPF public provident fund, यहाँ पे भी आपको डिडक्शन मिल जाएगा 80C के अंदर, deduction under section 80C। Clear है। अभी हम बात करेंगे PPF के बारे में कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड क्या होती है, क्योंकि RPF तो नाम से क्लियर है, रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड, जो अगर आप रिकॉग्नाइज स्कीम के अंदर जमा कर रहे हो तो वो कहलाएगा RPF। अगर अनरिकॉग्नाइज्ड है, ऐसा कोई स्कीम ही नहीं है PF का, उसमें आप अलग से प्राइवेटली बना के जमा कर रहे हो तो वो है URPF। SPF government का खुद का बनाया गया फंड, वो है SPF। PPF public provident fund, इसके ऊपर हम बात करेंगे अगले पॉइंट पे। ठीक है, अगले पॉइंट पे आते हैं। एम्प्लॉय की तो बात हो गई, अब बात कर लेते हैं एम्प्लॉयर की। अगर एम्प्लॉयर का पैसा जमा हो रहा है, जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, क्योंकि जितना एम्प्लॉय जमा करेगा उतना एम्प्लॉयर को भी जमा करना है, तो अगर एम्प्लॉयर जमा कर रहा है तो उस केस में क्या होगा, कितना अमाउंट टैक्सेबल है। तो अगर आप RPF में हो, यहाँ ध्यान सुनिएगा, ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस जो होते हैं न्यूमेरिकल वो इसी के ऊपर ड्रॉ होने वाले हैं, एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन के ऊपर और RPF के ऊपर याद रखिएगा। तो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है तो बोला गया amount in excess of 12% of salary। बोला गया कि अगर एम्प्लॉयर जो आपको PF जमा करके दे रहा है, आपके PF के अकाउंट में डिपॉजिट कर रहा है, अगर वो आपकी सैलरी से 12% से ज़्यादा है, ठीक है, तब जितना ज़्यादा होगा वो आपके सैलरी में ऐड कर दिया जाएगा, मतलब टैक्सेबल होगी। अगर मैं कह रहा हूँ मेरी सैलरी है 100 रुपीज़ और मेरे को PF जो मिल रही है एम्प्लॉयर के द्वारा वो मिल रही है 11, तो कोई दिक्कत नहीं है, 12% से कम है। लेकिन अगर वो सैलरी आपकी 100 है और आपको PF मिल रही है 12% से ज़्यादा, मतलब कि 12.1 या 13, 14, 15 कुछ भी, जितना वो ज़्यादा है, अगर मेरे को PF मिल रही है 15 तो हम बोलेंगे 12 और 15 के बीच का जो गैप है माइनस कर लेंगे 3 रुपीज़, हम बोलेंगे ये आपके सैलरी में ऐड कर दिया जाएगा। तो हमने कहा amount in excess of 12% of salary जो भी होगा वो आपके सैलरी में ऐड कर दिया जाएगा, टैक्सेबल कहा जाएगा इसको। ठीक है, यहाँ पे एक बात उठती है कि सर सैलरी के मतलब क्या है, तो हम पढ़ेंगे what does mean by salary, salary का क्या मीनिंग है यहाँ पे हम देखेंगे। आगे बढ़ते हैं। फिलहाल अगर हम बात करें URPF की कि अगर आप अनरिकॉग्नाइज्ड हो तब क्या होगा, तो यहाँ बोला गया कि not टैक्सेबल ईयरली, कि आपके ऊपर इस साल टैक्स नहीं लगेगा। आपको अभी भी लग रहा होगा यूआरपीएफ सही चीज़ है बहुत, लेकिन नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो रुकिए अभी आप, ठीक है। बात करें एसपीएफ की, तो यहाँ पे क्या है, ये गवर्नमेंट का फंड है, तो बोला गया कि सर ये तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है क्योंकि ये गवर्नमेंट का ही फंड है, अब गवर्नमेंट खुद से क्या टैक्स ले लेगी। तो हमने कहा कि ये तो सर फुल्ली एग्जेम्प्ट है, तो हम लिख देंगे यहाँ पे फुल्ली एग्जेम्प्ट। देखो यहाँ हम बोलेंगे पीपीएफ में not applicable. Not applicable देखो क्यों है, क्योंकि publuc provident fund जैसे आम पब्लिक बैंक में जाकर अपना एक खुद का पीएफ अकाउंट ओपन करवाती है। यहाँ पे कहीं पे भी इंपॉर्टेंट नहीं है कि एम्प्लॉय एम्प्लॉयर रिलेशनशिप होगा तो ही ये जो पीएफ अकाउंट है खुल पाएगा, नहीं। ये नॉर्मल जो पब्लिक है, आम पब्लिक है, ये बैंक जाकर खुद अपना एक पीएफ अकाउंट ओपन करती है और खुद डिपॉजिट करती है। तो यहाँ पे कोई भी एम्प्लॉयर नहीं होते, तो यहाँ पे क्या है, not applicable, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है इंटरेस्ट की, कि सर जो इंटरेस्ट मिल रहा है उसका क्या होगा। आप यहाँ देखो, ये इंटरेस्ट पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बोला गया amount in excess of 9.5% of salary, 9.5% of salary से अगर ज़्यादा इंटरेस्ट आपको मिल रहा है तो बोला गया कि वो टैक्सेबल अमाउंट है, आपके सैलरी में ऐड कर दी जाएगी। याद रखिएगा, जो ज़्यादा मिल रहा है, इंक्रीजिंग अमाउंट, पूरे अमाउंट की बात नहीं हो रही। मान लेते हैं कि आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, वो इंटरेस्ट आपके लिए 17 रुपीज़, आपको 17 रुपीज़ का इंटरेस्ट पीएफ में मिलता है, आपकी सैलरी है 100। अब ये क्या है, 9.5% से बहुत ज़्यादा है, तो जितना ज़्यादा है तो हम बोलेंगे 8.5 रुपीज़ आपकी सैलरी में ऐड बैक कर दी जाएगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यूआरपीएफ की, कि यूआरपीएफ के केस में जो इंटरेस्ट मिल रहा है उसका क्या होगा सर। तो यहाँ पे फिर से वही कहानी रिपीट होती है, not taxable yearly. अब आपको लग रहा है कि सर ये तो बहुत अच्छा फंड है सर, कहीं पे टैक्स लग ही नहीं रहा, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी आपको 1 मिनट और वेट करना होगा, तब इसका खुलासा करता हूँ मैं आराम से, ठीक है। बात कर लेते हैं हम कि एसपीएफ में क्या होगा सर, स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में। तो यहाँ पे जो इंटरेस्ट है, जब आपका अमाउंट ही फुल्ली एग्जेम्प्ट है एम्प्लॉयर द्वारा, तो जो इंटरेस्ट मिल रहा है वो भी क्या होगा आपके लिए, हमने कहा ये भी आपके लिए है फुल्ली एग्जेम्प्ट, क्योंकि ये गवर्नमेंट का ही फंड है, तो हमने कहा कि ये तो है फुल्ली एग्जेम्प्ट। यहाँ पे बात करें, यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे भी फुल्ली एग्जेम्प्ट है, क्योंकि यहाँ पे तो अमाउंट जो है पूरा का पूरा एम्प्लॉय का ही है, एम्प्लॉयर का तो कुछ अमाउंट ही नहीं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे तो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप ड्रॉ होता ही नहीं है। तो पीपीएफ में पूरा जो अमाउंट है वो एम्प्लॉय का ही है और हमने कहा फुल्ली एग्जेम्प्ट है वो भी। अब देखो यहाँ पर पहले मैं दो चीज़ क्लियर कर दूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात कि सर सैलरी मतलब क्या है पहले वो बता दो। हम सैलरी सैलरी बोले जा रहे हैं, लेकिन सैलरी मीन्स क्या सर, किसका 12%, किसका 9.5%? तो हमने कहा salary means basic plus dearness allowance which are forming part of retirement benefit plus percentage base commission. देखो नॉर्मली 99% केस में जहाँ पे आपको नहीं पता चले सैलरी मतलब क्या है सर, तो आप मान लेना, अज्यूम कर लो कि सैलरी मीन्स क्या है, basic plus dearness allowance which are the forming part of retirement benefit plus percentage base commission. मैंने कई बार रिपीट किया है कि याद देखिए कमीशन परसेंटेज में दिया हो तो ही उससे लीजिएगा, नहीं दिया है तो इग्नोर करेंगे सिंपली इसको हम, ठीक है। अब दूसरी बात कर लेते हैं सर कि यूआरपीएफ सर बहुत अच्छा लग रहा है हमको क्योंकि वहाँ टैक्स लग ही नहीं था। तो एक बात आप जान लो, यूआरपीएफ जब मैच्योर होता है, जब मैच्योर होगा यूआरपीएफ, जब वो अमाउंट आपको मिलने वाला होगा, तो उस समय जो टोटल अमाउंट होगा वो आपकी सैलरी में ऐड कर दी जाएगी। और फिर क्या होगा, इस टोटल अमाउंट पे आपको टैक्स पे करना होगा। ये टोटल अमाउंट आपके लिए टैक्सेबल बन गया। अब दिक्कत क्या है, इनकम टैक्स स्लैब के हिसाब से काम करती है, ये कहीं पे भी टैक्सेबल नहीं हो पा रहा था। लेकिन जब ये यूआरपीएफ मैच्योर हुआ और आपके हाथ में आया, ये आपकी सैलरी में ऐड हो गया, आपकी सैलरी बढ़ गई और फिर ये टैक्सेबल हो गया। अब दिक्कत क्या है, आप एक इंक्रीज स्लैब में आ जाओगे, आप बहुत ज़्यादा टैक्स देने वाले हो। तो यहाँ पे क्या, छोटी छोटी टैक्स को हमने माफ़ कर दिया यूआरपीएफ में, लेकिन जब आप मैच्योरिटी में आओगे, ऐसा तो है नहीं कि मैच्योर हो गया आप अमाउंट छोड़ दोगे, मैच्योर वाला अमाउंट लेके जाओगे, लेकिन जब आप वो अमाउंट लेने जाओगे तब उस समय उस अमाउंट को टैक्सेबल कर दिया जाएगा और आपको उस समय बहुत दिक्कत होगी, उस अमाउंट में बहुत ही हायर अमाउंट का टैक्स आएगा, ठीक है। दूसरी बात, इससे बचने के लिए लोगों ने दिमाग क्या लगाया, लोग क्या करते थे, यूआरपीएफ से पैसे ट्रांसफ़र कर देते थे आरपीएफ में मैच्योरिटी से कुछ टाइम पहले। फिर क्या होता था, जब मैच्योरिटी आई तो वो आरपीएफ है, अब आरपीएफ जब निकलेगा, जब टूटेगा तब तो टैक्सेबल तो नहीं है, लेकिन नहीं, यहाँ पे भी गवर्नमेंट ने खेल खेला और बोला कि अगर कोई अमाउंट यूआरपीएफ से आरपीएफ की ओर ट्रांसफ़र होता है तो उस पर उसी वक्त टैक्स लगा दिया जाएगा, मतलब आप बच नहीं सकते। अगर आपने यूआरपीएफ के प्रोविडेंट फंड में पैसे इन्वेस्ट किए तो आप शुरू में तो सेफ रहोगे, लेकिन जब वो अमाउंट मैच्योर हो जाएगा, चाहे उसको आप निकालो तब टैक्सेबल, बचने के लिए आप उसको RPF में ट्रांसफ़र करोगे, ट्रांसफ़र करते वक्त भी वो टैक्सेबल हो जाएगा। याद रखिएगा URPF इसीलिए बहुत ही घातक साबित होता है। तो RPF SPF आपके लिए बहुत ही बेस्ट प्रोविडेंट फंड है। अगर आप एम्प्लॉय नहीं हो, अगर एम्प्लॉय हो भी, RPF is a best provident fund, क्योंकि यहाँ पे आपको 3T मिलती है, आपको कहीं पे भी टैक्स देने की जरूरत नहीं पड़ती, ना ही एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन पे, एम्प्लॉयर तो आपके ऊपर एप्लीकेबल ही नहीं है, और इंटरेस्ट आपके लिए क्या है, फुल्ली एग्जेम्प्ट। ये आपकी पूरी वीडियो है प्रोविडेंट फंड के ऊपर। तो अगर आपको प्रोविडेंट फंड बहुत ही अच्छा लगा पढ़ के, आपको लगा कि मैंने आपको एक एक कंसेप्ट समझाया, तो इस वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे आपको कॉमर्स से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो मिलती रहती है, अकाउंटेंसी, इनकम टैक्स, बहुत सारी वीडियो आपको मिलने वाली है जो आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो पे, तब तक के लिए thank you.